नमस्कार दोस्तों, ज्ञानजीत palmistry में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे विवाह रेखा के संबंध में। देखिए दोस्तों, पति पत्नी के दाम्पत्य जीवन जीवन का सबसे सफल जीवन कहा जाता है। जब दोनों एक दूसरे से भावनाओं में अच्छी तरह से रहती है तो पति पत्नी का संबंध हमारा हाथों में सूचित करती है। एक प्रकार रहस्यमय संसार होती है। हर व्यक्ति का संसार सुखमय नहीं होती है। शरीर के मन हर व्यक्ति का समान नहीं रहती है। इसलिए हस्तरेखा में सब कुछ मिलती है। ऐसा हस्तरेखा जानने से आप धन, स्वास्थ्य, अपना लाइफ का बहुत कुछ, आपका समय, अच्छा बुरा सब कुछ के बारे में आप जान सकते हैं। इसमें हमारा जीवन में जीवन में महत्वपूर्ण बात विवाह का माना जाता है। तो हमारे हाथों में बूथ क्षेत्र की, देखिए दोस्तों, बूथ क्षेत्र की, यह हमारा जो बूथ क्षेत्र है, हमारा कनिष्ठा अंगूठी के नीचे, बूथ क्षेत्र की नीचे से आड़ी रेखाओं जितनी होती है उसको हम विवाह रेखा कहते हैं। तो विवाह रेखा हाथों में जिसका हाथ, जिसका जन्मपत्री, जन्म कुंडली होती है, उसमें साफ साफ लिखाई देती है, लिखती है जो पंडित, जो वैवाहिक जीवन सुखमय होगी या कष्टपूर्ण होगी, हर आदमी का जीवन में ऐसी मिलती है। लेकिन देखिए दोस्तों, हम इजीली जान सकते हैं बूथ क्षेत्र के नीचे जो विवाह रेखा होती है, हमारा हृदय रेखा की ऊपर से जितनी रेखाएं होती है वो रेखाओं को विवाह रेखा माना जाती है। तो विवाह रेखा जो सबसे बड़ी, लंबी, स्पष्ट और गहरी होती है, उसको विवाह रेखा मानते हैं हम। तो अगर कोई रेखा छोटी-छोटी होती है, अगर देखिए, अगर एक लंबी रेखा जाती है और एक छोटी शाखा रेखाएं देखने को मिलती है किसी किसी के हाथों में, तो उसको हम अट्रैक्शन लाइन कहते हैं। उसको विवाह रेखा कह नहीं सकते, क्योंकि वो विपरीत योनि में अट्रैक्शन रखती है। वही उम्र में उसका लव लाइन, प्रेम संबंध रहती है। अगर पुरुष के हाथों में हो तो स्त्री के साथ रखती है और स्त्री के हाथ तो पुरुष के साथ ऑपोजिट सेक्स होती है।
तो दोस्तों, अगर जो रेखा लंबी देखने को मिलती है उसको हम विवाह रेखा कहते हैं। अगर स्पष्ट, गहरी और लंबी हो, कोई दोषपूर्ण नहीं हो, तो उसको हम फाइनल विवाह रेखा कहते हैं। वही विवाह रेखा सुखमय, बहुत अच्छी तरह से दाम्पत्य जीवन काटती है। अगर किसी के विवाह रेखा हृदय रेखा की ओर झुक जाती है तो विवाह बहुत कष्टपूर्ण होती है, विवाह में बाधा होती है, विवाह में डिवोर्स की चांसेस ज़्यादा होती है। अगर विवाह रेखा हमारा हाथों में देखिए, जो कनिष्ठ अंगुली के निचले हिस्से और हृदय रेखा के बीच जो गैप होती है, इसको हम 50 साल की मानते हैं ज्योतिष शास्त्र में। तो अगर किसी के हाथों में बीच में से विवाह रेखा होती है तो उनका विवाह 25 साल में, 25-26 साल में होती है। अगर बीच में से जितनी नज़दीक होती है, कनिष्ठ अंगूठी की जितनी नज़दीक होती है, उतनी जल्दी उसका शादी होती है। अगर ज़्यादा थोड़ी मिडिल से थोड़ी ऊपर अगर होती है तो 22-23 साल में विवाह होती है। अगर बीच में से हृदय रेखा की ओर थोड़ी आके ठहरती है जिसका विवाह रेखा, उसका 30-35 साल में विवाह होती है, ऐसी माना जाती है। अगर जिसके हाथों में विवाह रेखा सीधी दो लाइन देखने को मिलती है, अगर दो लाइन देखने को मिलती है तो एक जो छोटी लाइन होती है विवाह से पहले उसको अट्रैक्शन लाइन कहती है। विवाह से पहले अट्रैक्शन लाइन होती है। अगर विवाह रेखा के पश्चात अगर कोई छोटी रेखा होती है तो विवाह रेखा की पहले अट्रैक्शन लाइन कहती है, वो अपोजिट सेक्स होती है, आकर्षण रेखा कहती है। वो किसी भी तरह से वो टूट जाती है, उसके पश्चात विवाह होती है। अगर विवाह के पूर्व में ऐसी होती है कोई रेखा तो विवाह के रेखा के बाद ऐसी रेखा होती है तो उसका विवाह पश्चात भी किसी के साथ संबंध रहती है। अगर किसी की विवाह रेखा दो समांतर रेखा देखने को मिलती है तो उन व्यक्ति को दो विवाह रेखा होने का संभावना ज़्यादा होती है। दोस्तों, अगर विवाह रेखा हमारा कनिष्ठ अंगुल के तीसरी पर्व में ऊपर चढ़ जाती है तो ऐसे में वो व्यक्ति आजीवन काल कुंवारा रहती है। किसी के अगर आप देखें तो तीसरे पर्व में ऐसी झुक जाती है आके तो उसका शादी होना नामुमकिन हो जाती है। अगर विवाह रेखा द्विजिह्वा जैसी देखिए दोनों तरफ से ऐसी द्विजिह्वा अगर होती है तो स्त्री पुरुष में स्वामी स्त्री के अंदर कलहपूर्ण होती है। बाद अगर बुध क्षेत्र से विवाह रेखा दो समांतर विवाह रेखा होती है तो हमें समझना चाहिए व्यक्ति का दो बार विवाह होता है और या विवाह होने का संभावना ज़्यादा ही बनती है। अगर चंद्र या शुक्र से रेखा निकलकर विवाह रेखा से मिलती है तो किसी व्यक्ति का चंद्र या शुक्र से मिलती है तो व्यक्ति कामुक, भोगी, वासना में डूबी रहती है हमेशा ऐसे होने पर। अगर किसी का हाथों में दोहरी हृदय रेखा होती है तो ऐसी दोहरी हृदय रेखा दोनों तरफ से हृदय रेखा होने पर व्यक्ति अविवाहित रहती है, विवाह होने का संभावना बहुत कम होती है। अगर विवाह रेखा के ऊपर ऐसा खड़ी रेखा होती है तो उसको हम संतान रेखा कहलाती है, कहते हैं संतान रेखा। दोस्तों, आज वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना। आपका कोई क्यूरीज हो तो आप कमेंट में ज़रूर बताना। दोस्तों नमस्कार।